Welcome to my YouTube channel B topic update. B topic update में आपका स्वागत है। एलपी और टेक्नीशियन की जो सीरीज़ चल रही है उसका नेक्स्ट क्लास की आज बात कर लेते हैं। हाँ, ये NTPC में सारे पूछे हुए क्वेश्चन है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जितने भी RAILWAY के एग्जाम होने वाले हैं, जैसे एलपी टेक्नीशियन और एएलपी जेई आने वाले हैं, तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आइए देखते हैं आज का, आज के सीरीज का पहला क्वेश्चन। तो आज का पहला क्वेश्चन है, तो प्लस नाइन्टी वन किस राष्ट्र या कंट्री का कॉलिंग कोड होता है? तो आप लोग जानते ही होंगे प्लस नाइन्टी वन करके आता है, वो इंडिया का ही होता है। जो भी नंबर से कॉल किया जाता है उसका कोडिंग होता है। आ, तो ये तो इम्पोर्टेंट है इंडिया का ही, अगर आ, दूसरे देश का इसमें पूछा भी नहीं जाएगा, तो आप यही याद कर लीजिएगा प्लस नाइन्टी वन। किस पौधे का वैज्ञानिक नाम सोलेनम ट्यूबरोसम है? तो सोलेनम कुल का है, आलू आता है, और ट्यूबरोसम, ये याद रखिएगा। किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? तो ये आलू का नाम है सोलेनम ट्यूबरोसम, ट्यूबरोसम। हाँ, आगे का क्वेश्चन है बीबी पारा। बीबी पारा क्या है? तो बीबी पारा धमनियों, धमनियाँ जो जिंदा पैदा होती है, तो ये धमनियाँ जो जिंदा पैदा होती है उसे क्या कहा जाता है? बीबी पारा कहा जाता है, ये याद रखिएगा। आगे क्वेश्चन है मेक इन इंडिया का प्रतीक या लोगो क्या है? जो भी मेक इन, मेक इन इंडिया है उनका प्रतीक क्या है? तो कोग से बने शेर, कोग से बने शेर जो है ना, ये किसका लोगो है? तो मेक इन इंडिया का है। आगे आपका क्वेश्चन है सिक्किम भारत का कब भारत का एक राज्य बना? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिहार SSC CGL में भी ये देखने को अभी क्वेश्चन मिला था। तो सिक्किम जो है उन्नीस सौ पचहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी फाइव ईस्वी में ये बना था। आगे का क्वेश्चन है सहिष्णुता के आभास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है। तो यह किसने कहा था? ये कहा था दलाई लामा। तो क्या कहा था फिर से एक बार देख लेते हैं। सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है, तो ये दलाई लामा ने कहा था। आगे का क्वेश्चन है द्विसदनीय विधानसभा का मतलब क्या है? तो देखते हैं द्विसदनीय विधानसभा का मतलब क्या होता है। तो द्विसदनीय मतलब होता है विधायकों को दो अलग विधानसभाओं में बांटा जाता है। तो जो भी विधायक हैं उनको दो अलग विधानसभाओं में बांटा जाता है, तो उसे कहते हैं क्या? द्वि द्विसदनीय विधानसभा।
आ, आगे के क्वेश्चन बात कर लें। अनंत अनंत पाई द्वारा शुरू की गई भारत की प्रसिद्ध हास्य श्रृंखला को क्या कहा जाता है? तो अनंत पाई व्यक्ति का नाम है, इसके द्वारा स्टार्ट किया गया क्या? हास्य श्रृंखला। तो यह है अमर चित्र कथा। ये अमर चित्र कथा है, इसका श्रृंखला है, ये अनंत पाई द्वारा स्टार्ट किया गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत को मिली आज़ादी के वक्त उस समय कौन थे वायसराय? मतलब वक्त यानी कि समय पूछ रहा था, समय पूछा गया तो 12 बजे रात में ये आज़ाद हुआ था। तो 15 अगस्त को हम लोग मनाते हैं, 14 अगस्त की आधी रात में ये हुआ था। ठीक, आगे का क्वेश्चन है पी एन आर। तो इसका क्या है, पी एन आर किससे संबंधित है? ये जब आप रिजर्वेशन करवाते हो, जैसे एसी, स्लीपर, ये इसमें अगर आप आरक्षण लेते हो तो उसमें आपको पी एन आर दिया जाता है। तो वही होता है, यात्रियों के नाम का रिकॉर्ड होता है ये पी एन आर। आगे का क्वेश्चन है, वांछित प्रदर्शन हासिल करने के लिए प्रोजेक्टाइल को तेज करने की तकनीक या डिजाइन की कला को क्या कहा जाता है? तो इसे प्राक्षेपिकी कहा जाता है। प्राक्षेपिक क्या है? यह है वांछित प्रदर्शन हासिल करने के लिए प्रोजेक्टाइल को तेज करने की तकनीक या डिजाइन की कला है। आगे का क्वेश्चन है, आगे का ये है, NTPC में ये पूछा गया है, कब पूछा गया है? 3 अप्रैल को 2016 में ये थर्ड शिफ्ट का ये क्वेश्चन है। तो आप बात कर ले किसे व्यवहारिक मनोवैज्ञानिक का जनक माना जाता है? तो व्यवहारिक मनोवैज्ञानिक का जनक किसे कहा जाता है? विल्हेम बुल्द बुलदंत। विल्हेम बुलदंत को क्या कहा जाता है? व्यवहारिक मनोवैज्ञानिक का जनक। याद रखिएगा ये क्वेश्चन। राखल लीला किस राज्य का लोक नृत्य है? तो राखल लीला कहाँ का है? तो असम का। देखिए ऐसे ही वर्ड पूछे जाते हैं थोड़े जो अटपटे हों और जो स्टूडेंट से मतलब उनके बारे में ज़्यादा जानकारी ना हो, तो ऐसे वर्ड को आप याद रख लीजिएगा नोट करके। राखल लीला जो है असम का है। क्षेत्रफल के मामले में भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो ये अंडमान और, और निकोबार द्वीप समूह है। ये कहाँ? बंगाल की खाड़ी में पड़ता है। आ, ये सबसे बड़ा क्या है क्षेत्रफल के मामले में? हम सबसे बड़ा है, यूटी है। आगे क्वेश्चन है, 2010 ईस्वी में पूरे चेहरे का पहला सफल प्रत्यारोपण कहाँ किया गया था? तो मतलब पूरा चेहरा का जो सर्जरी होता है वो किया गया था स्पेन में। सबसे पहले 2010 में किया गया ये स्पेन में। आगे का क्वेश्चन है, मार्स गैस के प्रमुख घटक क्या है? तो ये मीथेन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है। तो मार्स गैस में क्या होता है? मीथेन होता है।
आगे क्वेश्चन है, कार्ले की बौद्ध गुफाएं किस राज्य में स्थित है? तो कार्ले, कार्ले का बौद्ध गुफा जो है महाराष्ट्र में है। आ, एक और एमपी में है हाथीनुमा गुफा, वो भी इम्पोर्टेंट है, वो भी पूछा जाता है, तो ये याद रखिएगा। कौन सी प्रसिद्ध मानव वैज्ञानिक द्वारा मनुष्यों के बारे में नई जानकारी हासिल करने के लिए मुख्य प्रयोग की जाती है? तो आइए क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन था, कौन सी पद्धति जो है मानव वैज्ञानिकों, जो भी वैज्ञानिक हैं, द्वारा मनुष्यों के बारे में नई जानकारी हासिल करने के लिए मुख्य प्रयोग की जाती है? तो हासिल करने के लिए मुख्यतः प्रयोग की जाती है उसे क्या कहते हैं? फील्ड वर्क कहते हैं। आगे का क्वेश्चन है, कंप्यूटर के लिए बीट, बीट का पोर्टमेंटू है, यानी कि बीट का पोर्टमेंटू क्या है? तो बाइनरी डिजिट है। कंप्यूटर के लिए बीट का पोर्टमेंटू है क्या? Binary digit. बुद्ध की शिक्षाओं का संग्रह है त्रिपिटक, यानी पूछा जाता है त्रिपिटक किससे संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से संबंधित है। और इसमें क्या, यानी कि त्रिपिटक में क्या है? तो बुद्ध की शिक्षाओं का एक संग्रह है। आगे का क्वेश्चन है, अभिसरण लेंस में को, कोई भी प्रतिबिंब नहीं बनेगा। जो भी अभिस-, अभिसरण या अभिसारी लेंस है, प्रतिबिंब नहीं बनेगा जब वस्तु को रखा जाता है। तो आप जानते ही हैं वस्तु को फोकस बिंदु पर रखा जाते हैं, रखा जाता है तो वो अनंत से होकर गुजर जाती है। तो अभिसरण लेंस में हम रखेंगे फोकस पर तो वो नहीं बनेगा, अनंत में जाके बनेगा, तो प्रतिबिंब उसका नहीं बनेगा। चंद्रमा की सतह पर चलने वाला प्रथम मानव चलित वाहन था। तो चंद्रमा पर सबसे पहले कौन सा? तो लूनर रोवर, लूनर रोवर था, वो चला था। ये पूछा पहुंचा नहीं था, जो चंद्रमा की सतह पर चला था तो लूनर, लूनार रोवर था। आगे का क्वेश्चन है, उत्तर कोरिया की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई? तो उत्तर कोरिया जो है किम द्वितीय, किम द्वितीय सुंग के द्वारा उत्तर कोरिया का नेतृत्व किया था। स्थापना किसके नेतृत्व तो ये किया था, इसके नेतृत्व में हुआ था किम द्वितीय सुंग के नेतृत्व में उत्तर कोरिया की स्थापना हुई थी। आगे का क्वेश्चन है, साजन प्रकाश किससे संबंधित है? तो साजन प्रकाश तैराकी से संबंधित है। पिछले शिफ्ट में भी मिला था एक बैडमिंटन से, और आज मिल गया है तैराकी से, तो याद रखिएगा Sajan Prakash. World wide web का आविष्कार किसने किया था? तो ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टी बर्नर्स ली हमेशा पूछा जाता है, रिपीटेड क्वेश्चन है। तो वर्ल्ड वाइड वेब जो होता है डब्ल्यू डब्ल्यू, इसका क्या कौन खोज किया था या आविष्कार किया था? तो टी बर्नर्स ली।
आगे का क्वेश्चन है अल्फ्रेड नोबेल नोबेल पुरस्कार की स्थापना करने वाले अल्फ्रेड नोबेल ने किस चीज़ का आविष्कार किया था? तो अल्फ्रेड नोबेल जो है, इसे नोबेल पुरस्कार की स्थापना करने वाले, ये नोबेल पुरस्कार स्थापना यही किया था। इसी के मतलब जो भी धन है संग्रह, इसी से अल्फ्रेड जिसको नोबेल दिया जाता है उसको पुरस्कृत किया जाता है। ये भी पूछा जाता है उसका धन कहाँ से आते हैं, तो ये इन्हीं के रखा हुआ धन है उसी से दिया जाता है। और इस ये आविष्कार किया था डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। आगे का क्वेश्चन है, वह पहला तत्व कौन सा है जिसकी रासायनिक खोज हनिंग ब्रांड द्वारा की गई थी? तो हनिंग ब्रांड द्वारा फास्फोरस की खोज की गई थी। आगे का क्वेश्चन है, किस विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है? तो गामा किरणें की। तो विद्युत चुंबकीय तरंग जिसका कम होता है उसका भेदन क्षमता सबसे अधिक होता है। तो गामा किरणें का क्या होता है, विद्युत चुंबकीय तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है और भेदन ज़्यादा सबसे अधिक होता है। तो ये पूछा जाता है किसका किसका भेदन क्षमता सबसे अधिक होता है, तो गामा किरणें की। वही बात कर लें, वही एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है और भेदन क्षमता सबसे कम होती है। उपग्रहों की I R S श्रृंखला का प्रक्षेपण किसके लिए किया गया था? तो उपग्रह का जो है I R श्रृंखला का प्रक्षेपण सुदूर संवेदक किसके लिए किया गया है? तो सुदूर संवेदन के लिए किया गया है। मतलब I R S जो बनाया गया क्यों किया गया था? तो इसको सुदूर संवेदन के लिए प्रक्षेपण किया गया था। चिकित्सा के क्षेत्र में पहला नोबेल पुरस्कार 1901 में किसके टीके की खोज के लिए दिया गया? तो ये डिप्थीरिया का खोज किया था। चिकित्सा के क्षेत्र में सबसे पहले 1901 में नोबेल पुरस्कार स्टार्ट हुआ और पूछा गया तो चिकित्सा के क्षेत्र में किसे मिला, आ, मतलब किस खोज के लिए मिला है? तो डिप्थीरिया के टीके की खोज के लिए 1901 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किसमें? डिप्थीरिया खोज में। तो ये था इस शिफ्ट शिफ्ट का सेट का सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। और अगर अच्छा लगे तो आप कमेंट में हमें बताइए, और इसे सब्सक्राइब कर लें। और जो भी RAILWAY और के एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, अदर भी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। RAILWAY के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सीरीज़। और एएलपी टेक्नीशियन जो वैकेंसी आएगी ही कंफर्म इस साल देखने को मिलेगा और आप लोग उसके लिए पहले से ही प्रिपेयर रहें। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।